उन्नीस उन्नीस अफसाल अंग्रेजी हकुमत ने जलियाँ वाला बाग में दिर्दोस्ट लोगों का सप्लियान के लाग इस नरु संहार के बाद एक बारा साल का लड़का उस कटना स्थल्पन वह खुश्मिजाश और चंचल बालक लेकिन उसने जलियाँ वाला बाग में जो देखा था वह उसकी सोच के परे था वस्तब्द था यह सोच कर कि कोई भी इतना निर्दई कैसे हो सकता है वह मासूम गुस्से की आग में चलने लगा था उसी जनियाँ वाला भाग में उसने अंग्रेजी शाक्सन के खराब लड़ने की किसम खाई दिए एक हकुमत जिसका दुनिया के इतने बड़े हिस्से पर सासन इसके बारे में कहा जाता था कि उनके शासन में सूर्य कभी अस्त नहीं होता इतनी ताकतवर हुकुमत एक 23 साल के यूवक से भैवीत हो गई थी शहीद भगत्सी परावकरमी होने के साथ साथ दिद्वान भी थे चिंतक थे अपन उनका देश की आजादे में बहुत बड़ा योगदान रहा उनके लिए कभी व्यक्तिगत गवरों महत्वपुन नहीं रहा वे जब तक जीए सिर्फ एक मिशन के लिए जीए और उसी के लिए उन्होंने अपना बलिदान दे दिया वह मिशन था भारत को अन्याय और अंग् बगत्सी बन पाएं या नबन पाएं लेकिन बगत्सी जैसा देश प्रेम देश के लिए कुछ कर गुजरने का जज़वा जरूर हम सब के दिलों में होगा शहीद बगत्सी को यही हमारी सबसे बड़ी स्रद्धान लिए होगा मैं समस्त देश वास्चों के साहस और विर्था की प्रतिमूर्थी शहीद बगत्सी को नमन करता हूँ